हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? Nisha kitchen official में आप सबका स्वागत है। तो गाइस हैप्पी नवरात्रि और आप सब कैसे हैं? तो चलिए आज हम बनाते हैं व्रत में खाने वाला ती, तीखा और एकदम चटपटा। तो हम चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे साबूदाना लिया हुआ है डेढ़ कप और यहाँ पे मैंने मूंगफली लिया है आधा कप से भी थोड़ा ही है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे अदरक, मिर्च और यहाँ पे मैंने टमाटर, तो गाइज एक टमाटर और मैंने तीन चार मिर्च काट लिया है और रेडी करिए। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे साबूदाना और मूंगफली को हल्का सा लो फ्लेम पे इसको हम भून लेंगे। तो चलिए हम इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं हल्का सा। तो गाइस जब तक अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो देखने के लिए आपको हमेशा मिलती रहे। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैंने एकदम पाँच मिनट बस लो फ्लेम पे इसको भून लिया है और ये इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो ये देख सकते हैं आप, देखिए हम छूकर आपको दिखा रहे हैं, ठंडा हो चुका है अच्छी तरीक़ा से एकदम। तो चलिए इसको हम पीस लेते हैं। तो हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो हम यहाँ पे मिक्सी के जार में डाल दिए हैं और इसको अच्छे से हम ग्राइंड कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसको हम छन्नी से छान लेंगे। तो चलिए हम इसको छान लेते हैं। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कौन सा रेसिपी चाहिए, मैं वो लेकर के आऊँगी। और गाइस सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, आप लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते हैं आप लोग। तो मैंने यहाँ पे बॉईल किया हुआ आलू लिया है, आप देख सकते हैं, और इसको मैश कर लिया है। इसको हम इसमें हम मिर्च डाल देंगे और अदरक, इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक, काली मिर्च। तो चलिए आप यहाँ पे डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। तो मैंने यहाँ पे सेंधा नमक यूज़ किया है। तो चलिए अब यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च। तो मैंने अब थोड़ा सा काली मिर्च डाल दिया। इसके बाद जो हमने मूंगफली और साबूदाना ग्राइंड किया था उसको हम मिक्स कर देंगे इसमें। तो चलिए इसको हम फटाफट इसमें डाल देते हैं और इसका हम डो तैयार कर लेते हैं। तो हम इसको अच्छे से हाथ से अपना डो रेडी कर लेते हैं इसको। तो चलिए ये चम्मच से नहीं होगा गाइस, ये हम चम्मच से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम हाँ हाथ से पानी डाल करके थोड़ा थोड़ा इसमें मुझे मिक्स करना पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी, बस ज़्यादा नहीं डालना है। तो बस इसको हम अच्छी अच्छी तरीक़ा से इसको मैश कर लेंगे और हम अपना डो रेडी कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीक़ा से रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं सब्जी। जब तक वो हमारा रेस्ट होगा आटा, तब तक हम यहाँ पे सब्जी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे पैन को रख दिया है, पैन गर्म हो चुका है और यहाँ पे घी डाल दिया एक चम्मच। इसके बाद मैंने जीरा डाल दिया। अब यहाँ पे हम अदरक मिर्च और यहाँ पे डालेंगे हम टमाटर। तो चलिए पहले हम यहाँ पे अदरक मिर्च टमाटर टमाटर को डाल दिया है। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे मिर्च को भी।
तो देख सकते हैं गाइज़ मैंने मिर्च को भी डाल दिया है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आप देख सकते हैं बहुत आसान तरीका है बनाना और एकदम बहुत ही टेस्टी भी लगेगा। अगर आप लोग मीठा खा कर खा खा करके बोर हो गए हैं व्रत में तो आप लोग तीखा भी बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लिए हैं तो हम यहाँ पे आलू डाल देंगे बॉईल किया हुआ। तो हम यहाँ पे आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं और मखाने की। तो आप लोग मखाने की और आलू की सब्ज़ी कभी खाई है कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये गाइज़ बहुत ही बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी है क्योंकि आप लोग ट्राई करके एक बार देखिएगा, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही टेस्टी भी है। तो इस तरीक़ा से आप लोग भी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो इसको हम थोड़ा इससे भून लेंगे ताकि और भी अच्छा लगे। तो ये देखिए भुना चुका है, अब इसमें हम पानी डाल दिए हैं, एक कप डाले हैं गैस पानी। तो हम इसमें पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इसके बाद हम यहाँ पे नमक डाल देंगे, सेंधा नमक स्वाद के अनुसार। व्रत में खाने वाली चीज़ बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी बन सकती है आराम से गाइस। तो आप लोग भी बना करके घर पे शुद्ध एकदम खाइए और व्रत करिए। तो यहाँ पे हम अच्छी तरीक़ा से इसको मिक्स कर लिए हैं, आप देख सकते हैं स्वाद के अनुसार नमक डाल के। अब हम इसको लो फ्लेम पे थोड़ा सा बस पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो गाइस ये देख सकते हैं पाँच मिनट में एकदम रेडी हो चुका है सब्ज़ी हमारा। अब हम यहाँ पे हरा धनिया काट करके डाल देंगे। ये हमारा सुपर टेस्टी सब्ज़ी रेडी हो गया। आप लोग भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये सब्ज़ी आपको कैसा लगा। आप लोग भूलिएगा मत और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी तरह की वीडियो में आपके पास पहुँचती रहे। तो ये देखिए सब्ज़ी एकदम रेडी हो चुका है, हल्का ठंडा भी हो गया है। तो चलिए हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कितना टेस्टी सब्ज़ी जो है बन के रेडी हो गया है। आप लोग देख सकते हैं अच्छी तरीक़ा से। तो आप लोग कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि आपको सब्ज़ी कैसा लगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, भूलिएगा मत। तो आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम बनाते हैं पराठा और टिक्की। तो हम पहले छोटे-छोटे बना लेंगे। आप इसका पराठा भी बना सकते हैं और छोटे-छोटे करके छोटे भी पराठे बना सकते हैं, छोटे-छोटे टिक्की भी बना सकते हैं। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे लेकर के यहाँ पे फॉयल पेपर पे अच्छे से बेला जाता है गाइस। चकला पे बेलेंगे हम लोग तो वहाँ पे थोड़ा आटे की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे बिना आटे की अगर बेलना हो आपको तो इस पे आप बेल करके आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बेल करके अच्छा आसानी से गिलास से हम कट कर दिए थे। तो चलिए हम घी लगा करके यहाँ पे थोड़ा सा हम बनाते हैं। तो ये देखिए बहुत ही एकदम मज़ेदार और टेस्टी लगेगा खाने में, बहुत सिंपल है और बहुत आसान भी है। तो आप लोग भी ट्राई ज़रूर करिएगा, घर पे आसानी से आप लोग बना सकते हैं। तो ये देखिए गाइस बहुत अच्छी तरीक़ा से एकदम सारा हम इसी तरह बना लेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरीक़ा से एकदम अलट पलट हो रहा है और अच्छे से एकदम रेडी भी हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से बना लेते हैं और इसको प्लेट में निकालते हैं। तो ये देखिए बन चुका है गाइस, बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी भी ये वाला बना है। इसके बाद हम पराठा बना लेंगे। तो चलिए इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी एकदम बन के रेडी हो गया। और गाइज़ हम इसी तरीक़ा से पराठे भी बना लिए हैं बेल करके। आप छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी एकदम पराठा और एकदम नरम बन के रेडी हो गया है। आप लोग भी बनाइए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।